नमस्कार मित्रो मैं धनेश्वर महतो पूरे देश के अंदर फिर से एक बार मान्निय परधान मंत्री ने 19 दिन के लिए लोगडॉन बढ़ा दिया है लेकिन मान्निय परधान मंत्री ने लोगडॉन बढ़ाया इसकी दिक्कत नहीं है दिक्कत ये है कि जो हमारे देश के अंदर मजदूर है गरीब आदमी है जिनके पास कोई खाने पीने की बवस्था नहीं है उन गरीब आदमियों के विसे में मान्निय परधान मंत्री ने एक भी लबज नहीं कहा जो कि पिछले मैं 22 दिनों से 25 दिनों से सरकार से ये मांग करता आ रहा हूं कि कम से कम सरकार उन बेक्तियों के विसे में सोच मैं आप लोग से रिक्वेस्ट करता हूँ कि कम से कम आदे घंटे कॉल ना करे तो बहुत-बहुत महरबानी होगी जो भी बेक्ती जदी देख रहे हैं क्योंकि कॉल करते हैं तो यहां रुक जाता है मैं आपसे हाद जोड़ के बिंती करता हूँ कि किर्पिया कुछ कॉल ना करे तो बहुत महरबानी होगी तो बिसे है कि आखिर मान्निय परधान मंत्री जी ने हमारे देश के अंदर जिस गरीबों के मत से मान्निय परधान मंत्री जी आप परधान मंत्री चुने गए उनका विश्वास आपने जीता लेकिन उसके बिश्वास को आज तोड़ने का काम भी आप ही ने किया है क्योंकि ये गरीम मजदूर बेसहाए लोग आज देश के तमाम राज्यों के अंदर जिसके अंदर सबसे ज़्यादा तीन राज्यों के मजदूर मिलेंगे सबसे ज़्यादा मजदूर आपको भिहार से मिलेगा उत्तर परदेश से मिलेगा और जहार खंड से मिलेगा ये तीन राज्यों के सबसे ज़्यादा मजदूर दूसरे राज्यों में जाते हैं महनत मजदूरी करने क्योंकि इनके अपने राज्यों के अंदर कोई भी किसी भी तरह का, किसी भी तरह का, किसी भी तरीके का इनके पास साधन नहीं है महनत मजदूरी करने का, इसलिए मजबूरी में ये लोग अपने बाल बच्चों का पालन पोसन करने के लिए मजबूर होके, अपमानित होके, बाहर गालियें सुनके, महनत मजदूरी करके, अपने घर परिबार का पेट भरने का काम करते हैं। लेकिन माननी है परधान मंत्री जी आप फिर से आए टीवी चैनल पे, एक नए स्टाइल के अंदर, और आपने फिर से इन गरीब जनता को, जदी मैं कहूं, जेल में सुरक्षित रहता है आदमी, क्योंकि जेल के अंदर, नास्ता टैम पे मिलता है, खाना टैम पे मिलता है, लेकिन आपकी ने जो अभी इस लॉक्डॉन को, फिर से बढ़ा दिया, ये काला पानी की जदी हम कहें, काला पानी की सजा, जदी आपने देश की जनता को, मुझे लगता है कि आपने काला पानी की सजा, मजदूरों को, बेकसूर मजदूरों को, मरने के लिए, जैसे लोग पहले काला पानी में कैद कर देते थे, एक बड़े अपराधी को, और उसको जंजीर से डाल दिया जाता था, और उसको मतलब, तिन-तिन करके मरता था वो बिक्ती, उसी तरह की इस्तिती, आज मानिये परधान मंत्री ने, इस देश की जनता को, इस देश की जनता को, कर दिया है, तो ये किसी भी एंगल से, सही नहीं लग रहा है, अरे भाई आपको बोला ना कि कुछ देर बाद आप कॉल करिये, तो ये समझना पड़ेगा हम लोग को, कि मानिये परधान मंत्री जी ने, जिस तरह का, अभी जो लॉक्डॉन किया है, और पूरे देश की जनता को, एक परेसानी में धकेल दिया है, तो उसे समझ सकते हैं, आप लोग, कि क्या हाल है आज देश का, मैं कह रहा हूँ कि कम से कम, पांच हजार कॉल, पांच हजार कॉल से मेरे पास कम नहीं आए होंगे, क्योंकि भारत सरकार ने, और राज्यों के सरकारों ने, जो अपने अपने नागरिकों को वेबसाइड के जरिए या मुबाइल फॉन के जरिए जो कहते हैं कि आप ये हेल्प लाइन नमबर है आप इस पे संपर्क करें तो उन गरीबों का उस नमबर पे सिर्फ और सिर्फ मजाक उड़ाया जा रहा है पहला नमबर तो नमबर नहीं लगता है और जदी नमबर लग गया तो वो हाथ खड़े कर लेते हैं कल मुझे एक तमिल नाडू से कॉल आया था जिसने डियम से बात करी तो डियम बोलता है हम आपके लिए कुछ नहीं कर सकते हैं तो इससे ज्यादा और सर्मनाक और क्या बात होगी हमारे देश की जो जिला का मालिक है और जिला के मालिक से एक मजदूर भूखा प्यासा उससे मतलब सहायता मांग रहा है तो वो बोलता है डियम सहाब के हम आपकी कुछ हालात हैं ये हम लोग को समझना पड़ेगा मैं चौदा तारीक को डैनिक जागरन पेपर के अंदर वारा नसी से एक ख़बर छपी है अब कितनी जूट है कितनी सच है ये मैं नहीं जानता हूं लेकिन मैंने वारा नसी के पेपर में देखा कि चौदा तारीक को 25 बस 25 बस 25 बस जो है भाईया अगर इस तरह आप परेसान करेंगे तो मजबूर होके मुझे इस नंबर को बंद करना पड़ेगा क्योंकि आप जान बुच के परेसान कर रहे हैं तो मैं जो ये नंबर है फेस्बुक से फिर हटा लूँगा क्योंकि बार-बारी कॉल करके डि घंटे के लिए सबर रख लें फिर आप बात करिएगा मैं हर बेक्ती का कॉल उठाता हूं हर बेक्ती से बात करता हूं तो मैं आप से हाथ जोड़के प्रातना कर रहा हूं क्यूं भाई मैं आप लोग से आप प्रात्ना कर रहा हूं तो समझ में नहीं आ रहा है आप थोड़ी दिर बात बात करें तो ये बिसे है प्रिये बंदूगन के पचीस बसे पचीस बस जो है वारा नसी से पचीस बसे महराष्ट की तरप गई है तो महराष्ट सरकार जदी अपने नागरिकों को महराष्ट अब इस लॉक्डॉन में बुला सकती है तो फिर बिहार के मुख मंत्रे नितीश कुमार जी आप अपने लोगों को जो फसे हुए है उनको आप क्यों नहीं बुला सकते भारतिय जन्ता पाटी की आपकी गढ़वंदन की सरकार है क्या बिहार के लोग इंसान नहीं है क्या इनका गुना सिर्फ इतना सा है इन गरीब आदमियों का कि ये गरीब अवस्था में पले बड़े हैं गरीब हैं मजदूरी करके अपने बाल बच्चों का पेट भरते हैं क्या इनकी ये बहुत बड़ा अपराध है मैं मानिये नितिस कुमार जी से पूछना चाह रहा हूं कि क्या गरीब आदमियों को इस देश में जीने का अधिकार नहीं है मानिये परधान मंत्री जी मैं आप से पूछना चाह रहा हूं क्या इस देश में गरीब आदमियों को जीने का अधिकार नहीं है दिल्ली के अंदर इस लॉक्डाउन के अंदर कई मीडिया चैनलों ने दिखाया था कि विदेशी परियटक आराम से कनाट प्लेस में घूम रहे हैं उनको कोई पूछने वाला नहीं है तो कौन सा भारत सरकार का ये कानून है भाई बिदेशीयों के तो आप तलवे चाटते हो और अपने भारत के नागरिकों को भारत के नागरिकों को गरीब आदमियों को मजदूरों को जेल खाने से भी बत्तर जिंदी की जीने के लिए मजबूर कर दी हो क्या चीज ये मांग हैं ऐसा क्या चीज ये गरीब आदमी मांग रहे हैं सिर्फ आपसे दो टैम का खाना ही तो मांग रहे हैं और एक साल के लिए लोगडाउन करोगे तो एक साल ये मजदूर रह जाएंगे घर में लेकिन इनका ये अधिकार बनता है कि आपने जदी लोगडाउन किया है तो ये आपके सरकार की जिम्मेदारी है आपकी जिम्मेदारी है कि ये जो मजदूर आदमी है आज फसे हुए है या तो इनको अपने घर तक आप भेजें कोई बड़ी बात नहीं है हववा बना दिया है आपने और आपकी देश की देश दरोही मीडियाओने ये देश दरोही मीडिया है ये इस देश के दुस्मन मीडिया है इस देश की एकता खंडता की जो भाई चारा है उसको खतम करने वाली ये मीडिया है कल बिने दूबे को महराष्ट पुलीस ने गिरबदार कर लिया हमने लोग ने देखा बिने दूबे ने एक बयान दिया कि हम यूपी और बिहार के आदमियों को एकठा करके पैदल ले जाएंगे तो मैं समझता हूँ वहाँ पर ये भी है कि राजनितिक ही उसने खेला क्योंकि जदी महराष्ट से यूपी और बिहार के आदमी पैदल चलके अपने घरों को आएंगे तो वो बिक्ती वैसा ही मर जाएंगे तो बिने दूबे ने भी कोई ये बहुत बड़ा अकलमंदी का काम नहीं किया मेरे पास हजारों की लाखों ये कई हजार कॉल आये हुएं जिसकी कॉल रिकॉर्डिंग है मैं बार बारी कह रहा हूँ बिहार सरकार से भारत सरकार से कि आप कहिए तो मैं आपको कॉल रिकॉर्डिंग देता हूँ बेक्तियों के नंबर देता हूँ जो फसे हुए है आप उनको मदद पहुंचाईए वो आपसे सोना चांदी नहीं मांग रहे हीरा मोती भारत सरकार से नहीं मांग रहे है वो अपने जीने के लिए दो टैम की वक्त का खाना मांग रहे हैं जो उनका अधिकार है भारत सरकार का ये राइट बनता है राज सरकारों का राइट बनता है M.A.L.A. जो चुने गए हैं जो सांसत चुने गए हैं जो क्या कहते हैं वाट कॉंसरल चुने गए हैं सहरों के अंदर वो सब की जिमेदारी बनती है कि अपने छेतर के लोगों की वो रक्षा करे इस बुरे टाइम के अंदर ऐसा कोई इन मजदूरों का कसूर नहीं है ये मजदूरों का सिरफ इतना सा कसूर है कि हमारे बिहार की सरकारें जितनी भी आज तक बनी है वो एक निकम्मी सरकार बनी है जिसने कभी बिहार के लिए कभी सोचा ही नहीं सिरफ सोचा तो अपने घर परिबार के लिए सोचा अ यहां इंडेक्टी लगाने के लिए सोचता तो साइत आज जो मेरे बिहार के और यूपी के मजदूर सब जारखंड के मजदूर वो बाहर राज्यों में अपने जीवन के लिए जीने के लिए दो टैम का खाना सरकार से मांग रहे हैं और उनके बदले में क्या दे रहे हो आईएंगे लोग बिहार में आएंगे काम करने के लिए मैं ये बचन देता हूं कि जदी धिने स्वर महतोजीवित रहे गया पुछ बर्स तो हो दिन आएगा लोग बिहार के अंदर आएंगे लोग काम मांगने के लिए और मिलेगा उन्हें सम्मान भी मिलेगा काम भी मिलेगा यह मैं बिहार बाशियों को बचन दे रहा हूं कि वो दिन आएगा इसकी हमें एक लड़ाई लड़नी पड़ेगी लोग बोलते हैं राजनितिक कर रहा हूं अरे भाई क्या चीज की राजनितिक कर रहा हूं क्या एलेक्शन हो रहा है क्या मैं भोट मांग रहा हूं क्या राजनितिक जदी इस देश में कोई करता है तो वो भारतिय जनता पाटी करता है और कोई राजनितिक दल बुरे टाइम में राजनितिक नहीं करता है इसका जीता जागता परमान है कि इस देश के अंदर एक जाती विशेस को टारगेट किया जा रहा इस बुरे टाइम के अंदर भी उसमें भी हिंदू मुसल्मान इस देश की गदार मीडिया कर रही है अगर इस देश में दंगे फसाद होते हैं इस देश का तनाव बढ़ता है तो उसका ज न्यूजनेशन है इंडिया टीवी है ये न्यूजनेश ये चैनल जो है न इस देश के सबसे बड़े गदार चैनल है इस देश की तरक्की के सबसे बड़े बाधक हैं एक चीज़ आप लोग को आज मैं देश की जनता से कहना चाह रहा हूं गौन है इन चैनलों के मालिक सुवाश चंद्रा किस राजनितिक दल का सदस है और सुवाश चंद्रा का ही जी न्यूज है थोड़ी सी दिमाग दोराइए तो आप लोग को सब चीज का जबाम मिल जाएगा दो सो चैनलों का मालिक है मुके सम्मानी पता है आप लोग को और मुके सम्मानी और नरिंद यह गरीब आदमी का पूरे देश में नाम बता सकते हैं जो गरीब आदमी उसका मित्र हो गिश यह के जनता और यह देश की जणता गरीब जनता क्या मासूम जनता ये सब मोधी जी के दुसमन हैं, मोधी जी उनको अपना दुसमन समझता है। तभी तो गुजरात में इतना बुरा हाल है इन गरीब मजदूरों का, के ये सरकार, नरेंद मोधी की सरकार, जिसने 49 सीटे बिहार से दी हैं भारतिय जन्ता, पाटी को, वो बिहार की जन्ता को बढ़ो बहुत pointly बात जरा समझने की जरुवत है अभी परसो की बात है दिल्ली के अंदर दो पुलिस वाले हमारे सिख भाई को पीटते हैं जो सिख भाई को पुलिस वाले पीटते हैं उन दोनब पुलिस वाले को सस्पेंड कर दिया जाता है लेकिन हमारे बिहार के उत्तर भारतियों को यूपी के जारखंड के लोगों को लाखों की संख्या में ऐसे वीडियो है जो पुलिस वाले चारों तरफ से जानबर को भी नहीं कोई पीटता होगा जिस तरीके से हमारे यूपी बिहार जारखंड के लोगों को परसासन के कोई कारवाई नहीं होती है तो क्या ये बिहार यूपी जारखंड की जनता के साथ भेदभाव बाला रवया नहीं है आप सब खुद फैसला करिए ये तो समचारों में आया है मैं कभी भी आलतु-फालतु की बाते नहीं करता हूं पूरे परमान के साथ बात करता हूं और एक बात और कह रहा हूं सुन लो भाई कुछ गोबर भगतो जिनके दिमाग में गोबर भरा हुआ है वो जो धमकी देते हो ना मुझे मेरा नाम धनेश्वर महतो है और जातका मैं कुस्वाह हम हूं समझ लो बढ़िया स है कुस्वाह मतलब किसान जिस तरीके से किसान खेत की फसल के लिए घर क्येतों में जो घास होता ना जड़ से निकाल देता है वैसा ही मैं देश के सारे सैतानों को जो है ना जड़ से निकाल दूँगा ये सैतानी दिमाद मुझे कोई मत दिखाना मैं जात का कुसवाह हूं ये धमकी फमकी मुझे मत देना इस बुढ़ापे में भी बहुत है तो ये धमकी बाले हां मैं कोई देश के खिलाब बोलता हूं खुली चुनोती देता जाओ कोट में जाओ मेरे खिलाब एफाराई दर्ज करो लेकिन फौन के उपर जो मेरी मा बहन की भद्दी भद्दी ये गालिये देते हो ना लॉक डॉन खुलने दो हवालात का रास्ता धनेश्वर महतों वादा करता है कि जितने भी अब सद भासा का परियोग किया गया है सब की कॉल रिकॉर्डिंग है और आपको हवालात का रास्ता मैं आपको बचन देता हूँ कि आपको हवालात का रास्ता मैं दिखाऊंगा और जो आखा पे आप कूटते हो ना ये देश समीधान से चलता है वो आखा आपकी मदद नहीं करेगा देश में समीधान है और समीधान से ही ये देश चल रहा है तो इसी लिए जिसके दिमाग में जो कचरा भरा हुआ है कि मेरे आका मेरी मदद करेंगे तो जब कानून का फंदा पड़ता है न तो भूलना मत के इस देश में इंडरा गांधी भी जेल जा सकती है वो चीज है कानून लालू परसाद भी घोटाला करके जेल जा सकता है पीबी नर्सिम्मा राव भी जा सकता तो तुम किस खेत की मूली हो तो भासा जो परियोग करते हो थोड़ा उस भासा के उपर सयम रखो और जदी मैं कुछ बोल रहा हूं कुछ गलत बोल रहा हूं कुछ देश में ऐसी कुछ मैं भाइया इकना परिसान कॉल करके मत करो अभी मैं आपसे बात करूंगा थोड़ा सबर रखें तो जो बाते मैं कह रहा हूं वो समझे देश की जनता को माननी है परधान मंत्री जी लाश्ट मैं कह रहा हूं ना तो उसको बिल्डिंग चाहिए ना उसको सोना चाहिए ना हीरा मोती चाहिए देश की जनता महनत मजदूरी करके अपना पेट भरती है और आपने महनत मजदूरी उसका बंद किया है तो आपका दायुत बनता है उन मजदूरों को दो टैम का खाना देना नहीं तो यह काला पानी की जो आपने इस मजदूरों को सजा दी है इसका खामियाजा आपको अगले एलेक्षन में भुगतना पड़ेगा ये सच्चाई बता रहा हूं बिहार में चुनाव है ना समझ में आ जाएगा नितिस कुमार जी समझ में आ जाएगा कितनी सीटे मिलती हैं बड़ा नाज है ना ये हिंदू मिसल्मान की बीमारी फैला के तो ये मत समझना के जो मजदूर आज भसे हुए हैं वो हिंदू भी है और उनी हिंदूों की हजारों की संख्या में मेरे पास कॉल है जो मेरे से मदब मांग रहे हैं अगर मेरे पास कुछ पावर होता तो मैं उनको अब तक मैं एक भी बिहार बासियों को बाहर नहीं छोड़ा रहता अब तक लिया कोई बड़ी बात को थोड़ी है भारत सरकार के पास बीमारी चेक करने की मसीन तीन लाग जो आपने मंगाया क्या कहते हैं अमरीका से और चेक दिन में कितनी कर रहे हो दस हजार पांच हजार तो मनसा भारत सरकार की अच्छी नहीं है देश की नागरीकों के परती भारत सरकार से मैं फिर अपील करता हूं कि आपके बसके जदी उनको खाना खर्चा देन कि आपकी नरेंद मोदी जी आपकी वैसे तो भारत सरकार के पास अभी आपने कहा कि किसी चीज की कमी नहीं है तो वह खजाने में भरे हुए हैं खजाने में भरे हुए से उनका पेट नहीं भरेगा उनको जदी आपकी सरकार उनको मदद पहुचाएगी तो उनका पेट भर तब वो आपकी भक्ती करेंगे जो गोबर भक्त हैं गोबर भक्तों को समझ में नहीं आएगा अच्छी बात क्योंकि उनकी बीमारी है आपने उसको बीमार आपने उनको हिंदू मुसल्मान की बीमारी फैला के उन लोगों को बीमार कर उनका दिमाग जो है खराब कर दिया है उनको अच्छे बुरे की पहचान नहीं है, तो ये बीमारी आपने फैलाया है, खामियाजा भी इस देश के प्रधान मंत्री को इस बीमारी का समय आएगा, तो देश की जनता आपको सबक देगी, जैहिंद, जैहिंद,